जिन उसमें जो खबर चले गए थी उसके जाज के दरान में यहाँ आई हूँ तो इनका भी हो जाएगा अब का भी तो आपका तो पहले ही से जाएगा ना खाने को एक दाना ना पहनने को कपड़ा और नहीं खुद का आश्याना इस फरिवार को ना प्रधान मंत्री आवास का लाव मिला और ना ही मुफ्थ राशन वाली योजना का फाइदा इनके हिस्से में आई तो बस बेवसी और लाचारी विकास की गंगा बहाने का दावा करने वाले नेता हूं या अंतिम व्यक्ती तक योजना को पहुचाने वाले अधिकारी किसी की भी नजर पश्चिम चमपारण के योगा पट्टी निवासी गरीब महंत महतो पर नहीं गई शासन प्रशासन ऐसी नेंद में सोया कि 75 साल के महंत महतो के साथ उनकी पत्नी शिपती देवी और पोते पोती को कई बार भूखे पेट सोने को मजबूर होना पड़ा लेकिन अब इन्हें एक उम्मीद मिली है दरसल इनकी दुखभरी कहानी को जब Zee News ने प्रमुक्ता से उठाया तो कहीं जाकर लापरबा सिस्टम गहरी नीन से जागा Zee News पर ख़वर चलने के बाद अधिकारियों को महंत महतो की गारीबी का एहसास हुआ वहीं कल तक जो सरकारी बाबू महंत महतो को अपने दफ्तरों से भगा देते थे अब वो अपनी नोकरी बचाने के लिए खुद महंत महतो की जोपडी तक पहुँझे है दरसल Zee Media ने जन सरुकार से जुड़ी इस ख़वर को प्रमुकता से चलाई जिस पर पश्चिम चंपारन के डियम दिनेश कुमार राय ने संग्यान लिया और अधिनस्त अफसरों को महंत महतो के गाउं भेजा वही डियम के निर्देश पर आपूर्ती पदाधिकारी गितानजली कुमारी महंत महतो के पास पहुची जसके बाद पदाधिकारी ने महंत महतो की समस्या को जाना और Zee Media के कैमरे पर मदद का भरोसा दिलाते हुए क्या कुछ कहा आप भी सुनगे जिनुष में जो खबर चली गए थी उसके जांच के दारान में यहां आई हूँ और यहां पर पाई हूं कि इनका जो काड है उस काड में नाम है इनका बेटा और दो आजमी का नाम है लेकिन यह अपना अधार सिडिंग नहीं करा पाए है जिसके कारण यह उठाव नहीं कर पा रहे हैं अब उनका आधार सिडिंग कर दिया गया है अब यह उठाव कर सकते हैं बतादें कि अधिकारियों ने महंत महतों को राशन काच बना कर उनके खाने पिने का इंतिजाम करने का वादा किया है वहीं जिन्दगी से निराश हो चुके महंत महतो को अब फिर से जीने की उम्मीद जगी है उन्होंने इसके लिए Zee News को भावु खिर्दे से धन्यवाद दिया है Zee Media ने महंत महतो के चार लोगों के परिवार के जिन्दगी को सुधारने का जो प्रयास किया वो तो अब पूरा होता हुआ दिख रहा है लेकिन सवाल ये है कि मीढिया के बिना अधिकारियों को महंत महतो की गरीबी क्यू नहीं दिखाई दी और प्रदेश में ना जाने ऐसे कितने महंत महतो होंगे जो अधिकारियों की लापरवाही का शिकार हो रहे है क्या ऐसे अधिकारियों पर सरकार कोई कारिवाई करेगी या अधिकारियों के सारे पाप धूल जाएंगे